दोस्तो यूही नहीं मिलती राही को मंजिल एक जनून सा दिल में जगाना पड़ता है जब पूछा चडिया से कैसे बनाया आसियां तो बोली भरनी पड़ती है उडान बार बार तिनका तिनका उठाना पड़ता है ये UPSC की जननी भी कुछ ऐसी होती है यार डेली आप लोगों को तिनका तिनका उठा कर अपना आसियां बनाना पड़ता है और ऐसा ही एक आसियां बनाया है आपर किसने अर्णम ने SLV Family Member जिनकी rank 42 है आपर CSC 2021 में तो इनकी rank जो आई है आपर अभी आप लोगे सामने ये वो सपना है जो बहुत सारे SLV Family Member सोच रहे हैं कि हमारी भी कुछ ऐसा ही लिस्ट में नाम आए तो कौन-कौन ready है अपना इस लिस्ट में नाम देखने के लिए तो बिलकुर अर्णम की तरह लग कर आप लोगो मेहनत करनी पड़ेगी पिछले दो साल से ये SLV Family Member है SLV के साथ में connected है और जिस तरीके से consistency के साथ में इन्होंने अपना ये मुकाम achieve किया है आप लोग इन से inspire होकर अपनी खुद की जिंदगी में भी कुछ ऐसी consistency ला सकते है UPS scenario कोई exam नहीं है कि बस आप लोग निकाल दो और बस ठीक है काम हो जाएगा ये पुरी journey है और जब तक आप लोग ये journey enjoy नहीं करोगे तब तक आप लोग इस particular मुकाम पर नहीं पहुचोगे पर लेकिन journey जैसी होती है वो ऐसा नहीं कि उसमें सारी खुशे ही होती है कुछ उसमें downs भी आएंगे जब आप लोग बढ़ने का मन नहीं कर रहे है कुछ उसमें ऐसा लगा कि आज तो 15-16 घंटे बढ़ देते हैं तो ये journey इसलिए बोलाता है कि उसमें सारी चीज़े होती है कि तरीके से आपकी life की journey कैसी रही है ये भी एक ऐसी journey है जैसी daily life की जो journey होती है ऐसे UPSC की भी एक journey होती है तो अगर आप लोग मंजिल को enjoy करना चाहते हो तो journey को भी आप लोग को enjoy करना ही करना पड़ेगा जैसे अभी अगर बात की जाए अरणव के बारे में तो सोचो अब इनके family members जो है कितने श्यांदार तरीके से चीज़ों को celebrate कर रहे होंगे और ये कितना खुस होंगे आप लोग सोच रहे हो जब इनसे मैंने बाते की तो मतलब एक खुसी का ठिकाना नहीं था एक ऐसी खुसी थी जो बात उसे जलग रही थी तो ये reality है यार जब आप लोगा selection होगा और आप लोग mail करोगे या फिर आप लोग बाते करोगे तो जो excitement देखने को मिलते है ना वो अपनी ही आप में उसका कोई मोल भाऊ नहीं होता है ऐसा बोल सकते हो कि उसके कम केर में कोई चीजी नहीं होती अगर reality में बोला जाए तो इतनी खुसी जह लगती है इनसान की तरीके से एक जिंदकी मैं से और वो एक तरीके से हर एक उस चीज को thanks बोल रहा होता है कि हार इन चीजों की वेसमें हाँ पर पहुँच गया पर लेकिन reality में होती है वो चीज एक छोटा सा role play कर रही होती है actual में उस इंसान की पूरी मेहनत होती है जैसे कि अगर बात की जब आप लोग का selection होता है तो आप लोग बोलते है और आप लोग के अंदर एक satisfaction होता है कि हायर मजा आ गया result देखने के बाद में तो वो होता है final वरना यार देखो बहुत सारे बच्चे हैसे होते हैं जिनका selection नहीं होता है इसका मुलग यह नहीं किये पर लेकिन उस list में नाम आना वो reality में एक तरीके से बोल सकते कि सपने का सास हो जाने वाली बात है तो आप में से कौन-कौन है जो इस list में नाम लेकर आने वाला है चल्दी बताओ किसके साल की तयारी कर रहो हो यह जरूर बताना और यह जो list अभी हाँ पर reserve list है हाँ पर reserve list में इनका नाम आया result जो declare किया था उसकी reserve list UPSC के दोरा हर बार declare की जाती ह अब की बार फिर हाँ पर जो लगबग 64 एकरी member थी हाँ पर तो 63 का result यहाँ पर आप लोगे सामने है उसमें से 42nd rank जो है आप आप लोगो अरनम की देखने को मिलेगी तो congratulations dear पूरी SLV परिवार की side से और आप लोग भी हाँ पर comment box में लिखना अरनम और फिर congratulations क्योंकि एक दि किनी शांदर आती है जब मैंने मिल देखा ना मैं रिलरी में काफी अच्छा लगा मुझे कि मैंने का यार वाव यार एक तरीके से इतने लंबे समय से जो महनत की गई उसका result निगल करा रहा है सामने तो एक teacher को भी उतनी खुसी मिलती है जितनी एक उस इंसान को मिलती है ज जब आप लोग रहता है कि city में रहते हो जैसी selection हो जाता है तो सब लोग जो है बाते करते हैं कि हाँ यार पढ़ने में अच्छा था बच्चा ये था तो वो सारी बाते कहीने कि उस टाइम पर इंसान रिगोल कर रहा होता है जब वो उस जर्णी में होता है अगर वैट के द ठीक है तो जिन्दगी में हमेशा लगे रहन है और बाकी जो मोरनी में उठकर रेगुलर अपनी study लेकर चला है सही direction में 6 बचे जब हिंदो की वीडिया आती है इसलिए बोलता है यार मैं उसमें starting में सुना है आप लोग ने हाउस दा जोस उसका मतलग क्या रहता है अगर कि इसी तरीके से आप लोग चीजों को थाम कर अपना दिन स्टार्ट कर पा रहे हो न अच्छे से एक एक दिन जो आप लोग इंजय करते हो वो दिन आप लोग का चल के साल बनता है और वो साल ही आप लोग को final result देकर आता है एक एक दिन बिल्कुल मकान की नीव की इंट के ब पना रख था उसका उसकी वेसे इतनी उची जो बिल्डिंग है उसके उपर खड़ी हो पाईए तो यह जो बेस बनता है यह बेस वो दिन होता है अगर दिन अच्छे से आप लोग utilize कर पाए तो इसका सिधा सिधा मतलब ही है कि अब आप लोग अपनी मंजिल के बहुत जाद करीब हो क्योंकि आप लोग अपने दिन को utilize कर पा रहे हो उस दिन को अगर जो उसके साथ में utilize करोगे तो वो reality में आप लोगो final result दे कर आएगा तो इसलिए मैं हमेसा कहता हूँ कि सारी चीज़े भूल जाओ बस अपने दिन पर focus करो और उस दिन में कुछ अच्छी चीज़ परिवार को भी एक तरीके से दिल से बढ़ाई और इसी तरीके से आगे बढ़ते रहो तो आप लोग भी इसी तरीके से अपना शांदार तरीके से जर्नी को आगे लेकर चलते रहो और बताना की कौन-कौन से साल में आप लोग basically paper देने वाले कई सारे बच्चा यहाँ जो भी लंबी जर्णी लेके चलने है जो 24 में देंगे पच्छिस में देंगे तो उसको enjoy करना जरूरी है ठीक है और enjoy करने के लिए आप लोग के mind में goal होना चाहिए बिल्कुल कि हाँ यार बस यही goal हमको चाहिए उसको recall करते रहना है जैसे बोलता है हिंदू का लेक्चर कम्टिट होने के बाद में कि recall किया क्या क्याद है अगर गोल भूल जाओगे energy down जैसे गोल आगया energy up तो वाली बात यह रखनी है ठीक है तो I hope कि आप लोग उने enjoy किया होगा अच्छे से motivation आप लोगो मिला होगा और इसी तरीके से आप लोगो भी अपनी जर्नी को शांदार तरीके से continue लगने ठीक है तो more नहीं में मिलता हूं हिंदू के वीडियो के साथ में किसके साथ में जॉस के साथ में तो हस्द जॉस कमें डोप से हाई लिगना ठीक है तो enjoy कर कोजरो